नमस्कार स्वागत है आपका हमारे स्खास कारेक्टर मेट्रो की साउगात में मैं हूँ सनी गंगा सागर आपके साथ में इंदॉर मेट्रो रूट एक four-line mass rapid transit system project है और जिसे मध्यज़़ेश के सबसे बड़े शहर में बनाया गया है इसका निर्मान मध्यज़ मेट्रो रेल कॉपरेशन लिमिट्ट कर रहा है Metro Rail Corporation Limited के प्रयासों और राज्य सरकार की इच्छा शक्ती के कारण ही Metro की सुवेधा शुरू होने जा रहे हैं वैसे इंदौर मालवा के पठार परिस्थित है और इसका 6 रुफल 214 वर किलो मीटर है इंदौर दो टियर शहर है और भार्ती राज मत्रपदेश में सबसे अधिक आबादी वाला शहर है यह शहर राज के व्यापार केंद्र होने के अलावा अपने गैस्टोनॉमिक अनुभव के लिए जाना जाता है मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान का सपना था कि प्रदेश के अध्योगिक नगर में मेट्रो का संचालन हो उनका यह सपना पूरा होने वाला है इंदौर में 5.8 किलो मीटर लंबे सूपर प्रियोरिटी कोरिडॉर का काम पूरा हो चुका है मद्य पदेश के इतियास में आज का दिन आज की तारिक दर्ज होने जा रही है कारण है मद्य पदेश बलकि यूँ कहे कि मद्य भारत की पहली मेट्रो ट्रेन अपने ट्रेक पर चलेगी मेरे पीछे की और आपको एक बड़ा सा कंटेनर एक बड़ा सा ट्रॉला नजर आ रहाए इस ठ्रॉले के उपर यह वो कोच हैं इस कवरड पदे के अंदर वो ट्रेन के कोच हैं जो मद्य पदेश में पहली बार पहुचे हैं इंदोर में पहली वार पहुंचे ने 800 किलमेटर की दूरी से गुजरा से यहां सफर करके लाए गया एक हपते का समय लगाई ने यहां पहुंचाने में और आज इस ट्रेक पर यह जो मेरे पीछे की और आपको एक पूरा एक बड़ा सा यह जो ट्रेक ने जरा रहा है यह मद्धिबतेश शासन के दिखार हुगा कहना है कि सिदंबर के दूसरे सप्ता में किसी भी हालत में इस ट्रेक पर काम शुरू हो जाएगा ट्रेनों के ट्रायल का पीछे के और आपको नजर आए इस ट्रेक के कोने की और आप देखेंगे तो वहां पे बड़ी सी क्रेन है ज जो रेक हैं जो रेक हैं वो यहाँ पे हो जाएंगे तीन रेक रात में पहुँचें और आज इनका ट्रायल शुरू करने का पहला कदम होगा इने ट्रेक के ऊपर चड़ाना इन्दौर मेट्रो रूट प्रोजेक्ट पर 12,000 करोड रुपे से अधिक की लागत आने का अनुमान है प्रते किलोमीटर की लागत 182 करोड होगी मेट्रो रूट का निर्माण फरवरी 2019 में शुरू हुआ और इसके 2026 तक पूरा होने की उम्मीद है इन्दौर में एक हपते से चल रहा मेट्रो कोच का इंतजार गुरुवार को हत्म हो गया गुजरात के सांगली से चल कर इन्दौर पहुंचे तीन मेट्रो कोच को फोर पॉइंट जैक क्रेन के माध्यम से पत्रियों पर उतारा गया इन्दौर में कई सालों से चली आ रही मेट्रो ट्रेन की मांग आखिरकार पूरी हो गया प्रदेश के मुख्यमंत्री शिर्वराज सिंग चोहान के मार्ग दर्शन और मेट्रो ट्रेल कॉर्परेशन के महाप्रवन दक मनीश शिंग के विजन के कारण इन्दौर में मेट्रो के संचालन का रास्ता साप हो पाया मेट्रो ट्रेन के तीन कोच इंदौर पहुँचे जहां इन तीनों कोच को मेट्रो ट्रेन के स्टेबलिंग यार्ड में पहुँचाया गया मेट्रो रेल कॉर्परेशन ने इन कोचो को ट्रेलर से उतारने के विशेश किस्म की 4.J क्रेन की विवस्था करके रखी थी इस बारे में आयनच नीवस से विशेश चर्चा करते हुए मेट्रो के अधिकारी शोभी टंडर ने बताया कि यह कोच विश्चु की सबसे आधुनिक तखनीकों से बना हुआ है जो सुरक्षा की लिहाज से बेहदी हैं और जिसमें सुरक्षा के कई संसाधन लगाए गए हैं मद्य बदेशा यूँ कहें मद्य भारत के इतियास का आज बहुत बड़ा दिन है इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सोभी जैन साब जो डारेक्टर हैं जो डारेक्टर हैं मेट्रो पुजेक के सोभी टंडन जी माफ कीजिएगा सोभी जी यह बताईए कि इन कोचों में द तकनीक से ही इन कोच को डिजाइन किया है जिससे असारी मेट्रो अब दीरे दीरे उन तकनीक को अड़ाप्ट करी रही हैं जो की गवाटू और गवाफोर टेक्नीक है इस इन फैक्ट जिससे बहुत सेफ और उर्जा सर्ट्शन में काफी मदद मिलती है अब देश में अभी इसी पर संचालन शुरूर ने की कोशिश की है तो हुपाल और इंदौर को एक साथ एक महिने के अंदर इस दो सेटीज में ट्रायल शुरू करने का पहली बार इंफेक्ट मौका में लेगा तनरेंट साब मुझे यह बताइए कि यह हम यह कहें कि यह मददी भारत का पहला कोच इंदौर पहुचा है जो हमारे सबसे करीब में नाकपूर में एक मैट्रो का संचालन हुगा है एक दिल्ली में हो रहा है तो क्या ये गलत होगा कि मद्धी भारत के पहले कोच तीन इंदोर में आज पहुचें हैं? येस, हमने मौक अप का जरूर सीम साब न अवरन किया था, वो वोपाल में किया है, लेकिन कोच हमारा इंदोर में ही पहली पार मद्ध परदिश में आया है. क्या कैपिसिटी है इनकी और कितना AI का इसमें उसकी जा रहा है, कितने लोग एक कोच में सफर कर पाएंगों अग में और आज यहां क्या क्या होने वाला है? लिए इसको डिजाइन भी किया हुआ है तो इसमें जो ट्रैक की मॉनिटरिंग है उसके एक्यूप्मेंट को काड़ी में ही लगे हुए हैं इसका जो कैमरे हैं जो CCTV कैमरे हैं उसमें हमने याई की तक्दीक का प्योग किया हुआ है जिससे और इंटिफाई कर सके दो तीन जग अंचालन में बहुत मदद मेलेगी यह बताईए कि एसक्टेडड डेत क्या माने हम पहले ट्राइल के दूसरे ट्राइल कहा से कहा तक होगा फर्स फेस कहा तक हम ले जाएंगे इसको ट्राइल में एक्स्पेक्टेड डेट तो माननी सीम साब ने जैसा बुला है मेट सप्नम हमको डिपो में अभी टेस्ट ट्रेक में काफी से चला के देखना होगा तो वह हमारा काम अभी अगले दस दिन का इसलिए अब जल्दी चालू करना है एक गंटा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वहीं स्थानी सांसत का कहना है कि इतनी तेजी से ट्रेक का निर्मार करना और मध्यप्रदेश की धरती पर मेट्रो को मूर्थ रूप देना मोधी सरकार के नित्रुत में और मुख मंतरी शिवराज सिंग के निर्देशन में ही हो सकता है मुक्यमंत्री जी लगातार इसमें प्रयास करते हैं कि समय सीमा में काम पूरा हो और उसी को लेकर उन्हों देख रहे हैं कि पूरी संभाना है जो ट्रायल रन है 5.9 किलोमेटर का वो सेप्टेम्बर में होगा इसी संभाना है चुकि चेलिंजेस बहुत हैं ये टिपिकल वर्क काम है पर उसके बावजूद भी जिस प्रकार पूरी मेटरो की टीम ने काम किया है मैं उनको बढ़ाई देता हूं कि उन्होंनों चेलिंजेस को स्विकार करके समय सीमा पर इसको ट्रायल रन शुरू कर रहा है मुक्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान और मेटरो रेल कॉर्पोरेशन के महा प्रवंदर के प्रयासों से इंदौर में मेटरो के संचालन का रास्ता साफ हो गया है जल्दी प्रदेश के ओद्योगिक शहर के निवासियों को मेटरो का लाब मिलेगा और शहर तेजी से विकास की और अग्रसर होगा आए रेच न्यूस के लिए बोपाल से मरीशकान जैन के साथ इंदौर से महिश मिश्रा की रिपोर्ट कि लिए इन दोर को समार्ट सिित्यटी का भी अवार्ड मिला है छे कैटिग्री में इंदौर को सम्मान से समानिज कि आ गया इसके पहले छे बार इंदौर को सफाई के लिए नमबर वन का जो खताब है वो मिला था और अब मेट्रो यहाँ पर पहुंच रही है जाहिर पर पर लगातार समय के साथ इंदौर अपने आपको अफग्रेड कर रहा है इंदौर में मेट्रो ट्रेन का रिप ट्रायल है वो अंतिम चरन में है यहाँ पर जमीन के अंदर यानि क अंदर्ग्राउंड मेट्रो का संचालन किया जाएगा मेट्रो की रूट भी ट्रे कर लिए गया है इंदौर में मेट्रो ट्रेन दोडाने का काम प्यजी से चल रहा है मेट्रो का आठ दसमलोब 12 किलोमीटर का हिस्स रीगल से एरपोर्ट तक अंदर ग्राउंड रहेगा इस इंदौर के गांधी नगर में हो गाम मेगा इवेंट छे अंडर ग्राउंड इस्टेशन भी बनाए गये सोशल इंपक्ट अनालेसिस किया गया एन्वार्मेंट इंपक्ट अनालेसिस भी किया गया कि मानिये मुख्यमंत्री जारा मेट्रो का ट्रायर लन का शबार हम होगा और यह कारिकम गांधी नगर जो हमारा मेट्रो का डीपो है एरपोर्ट रोड पर वहां पर ठीक चार बजे होगा और इंदौर के लिए वो सभागे की बात है कि मध्यवजेस में पहली मेट्रो हमको को इंदौर में मिल रही है और बहूत उस्सुखता है पूरे शहर को और खास करके जो इन दिनों में तेजी से काम हुआ है मुझे लगता है देज़ भर में और देश के भार भी मुझे लगता है वीदेश में अभी नहें देखा निए पर इत्था तो मैं कह सकता हूं देज इंदोर मेट्रो परियोजना इंदोर में सबसे पसंदीदा निर्माण परियोजना में से एक है इंदोर के लोग इस प्रोजेक्ट खुले कर काफी उतसाहित हैं तो चलिए जानते हैं कहां कहां से मेट्रो लाइन गुजरेगी परियावरन के प्रभाव से यह जानने का प्रयास किया गया कि इस रूट पर मेट्रो चलाने से कितने लोग अपने निजी वहनों को छोड़कर मेट्रो का इस्तमाल करेंगे INH News के लिए बपाल सेंशनल गौतम के साथ इंदौर से महेश मिस्रा की रिपोर्ट अफी सदी आबादी है वो बड़े शहरों में होने वाली और उसको ही मद्दे नजर रखते हुए मेट्रो का इंदौर में होना भी बेहत जरूरी हो जाता और इसी बात को सूचते हुए ही ये इंदौर का जो मेट्रो का प्रोजेक्ट है वो लाया गया है 30 सितंबर को इंदौर शहर में मद्दबरेश की पहली मेट्रो ट्रेन के ट्रायल रण की शुरुवात होने जा रही है और ट्रायल को लेकर तैयारिया लगभग पूरी कर ली रही है मुख्यमंत्री शुराज सिंग चोहान मेट्रो ट्रेन को हरी जंडी दिखा कर करीब 7 किलोमेटर के सफर के लिए इसे रवाना दे इंदौर में मेट्रो के ट्रायल के लिए तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है मेट्रो ट्रेन के मैनेजिंग डिरेक्टर और जनसंपत विभाग के आयुक्त मनीश सिंग ने मेट्रो ट्रेन के ट्रायल ट्रेन की तैयारी का जाइजा लिया दरसल 30 सितंबर को मुख्यमंद्री शिवराज सिंग चौहान के द्वारा करीब 7 किलोमेटर के इलाके में दोड़ने वाली मेट्रो ट्रेन के ट्रायल रन के लिए ट्रेन को हरी जन्डी दिखा कर रवाना करेंगे गौर तलब है कि मेट्रो प्रोजेक्ट का काम लगातार तीन सालों से जारी है इस बीच ट्रायल रन गांधी नगर टिको से शुरू होकर इन्फोसिस स्टेशन के बीच किया जाएगा जिसमें तीन डब्बो वाली मेट्रो टेन का मुख्यमंतर शिबरास्किन चोहान हरी जन्डी दिखा कर ट्रायल के लिए रवाना करेंगे काम आगे बीची से चल रहा है जो काम प्रायटिक उट्रों के पूर्ण हो गए है वो सारी टीम सा गय लग गई है और एक अंडर्राउंड का भी अम लोग टेंडर से एड़ी बीव चला गया है हम लोग's का और वो भी एक महिने के अंदर उसके टैंटर्स भी फ्लोट हो जाएंगे, प्रयास हम लोग कर रहे हैं कि आचार सेता के पहले उसके टैंडर्स फ्लोट हो जाएंगे, और सभी कार टाइम पर चल रहे हैं पिछले एक साल से जो हम लोग के टाइम शेडूल बना हैं, इंदोर को मिलने वाली सबसे बड़ी सौकात मेट्रो ट्रेन और उसके स्टेशन विश्ट विस्तर के माप दंडो के अधार पर तैयार किये गए हैं जहां मेट्रो ट्रेन को बिना ड्राइवर के भी कंट्रोल रूम से आउपरेट किया जा सकता है लेकिन सुरक्षा की दिश्टिगत रखते हुए मेट्रो प्रोजक्ट पुरा होने तक इन सभी ट्रेनों को ड्राइवर द्वारा ही संचा लिद किया जाएगा कुछ महीने बाद 25 रैंक इंदोर पहुंचेंगे इसके साथ ही आने वाले सालों में करीब 7 लाग यातरीं प्रति दिन इस मेट्रों में सफर कर पाएंगे आइनेश नियूस के लिए भुपाल से मनीश कान जैन के साथ इंदोर से महेश मिस्रागी रिपोर्ट तो दो हजार चबवीस तक पूरी तरीके से इंदोर में मेट्रों का जो ट्रांस्पोर्टेशन है वो पब्ली के लिए खोल दिया जाएगा आला कि अभी कुछ रूटों पर ही इसे शुरू किया जाएगा और धीरे धीरे इस पर जो काम है वो चलता रहेगा लगाताल प्रयास ही है कि जल से जल इस प्रोजेक्ट का निर्मान पूरा किया जाए इंदोर मेट्रों रूट एक 4-line mass rapid transit system प्रोजेक्ट है और जिसे मद्रविदेश के सबसे बड़े शहर में इंदोर में बनाया जा रहा है इसका निर्मान मद्रविदेश Metro Rail Corporation Limited की तरब से क्या जा रहा है Metro Rail Corporation Limited के प्रयास और राज्य सरकार की इच्छा शक्ती की वज़े से ही ये जो पूरा मेट्रों का प्रोजेक्ट है वो सफलता पूर्वक शुरू हो आ रहा है इससे डास रिप आपका जो संसाधनों को लेकर ट्रांस्पोर्टेशन को लेकर जो दिक्कते आम लोगों को होती है उससे बड़ी रहात मिलेगी लेकिन साथी साथ जो पॉलूशन है उस पर भी कही ना कही नियंतरन होगा प्रदुशन जो लगातार बहानों से फैलता जा रहा है उस पर नियंतरन होगा साथ साथ जो आमारा समय है वो भी बचेगा जिसे की इंदोर जो की लगातार मेट्रो सीटी की तरफ आगे बढ़ रहा है उस दिशा में हम पहल पर पाएंगे बराल रुकरे छोटे से ब्रेक के लिए जल्द आसर होगे